Good morning everyone, this is Abhishek. इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने जा रहा हूं SET THEORY का। आप देख सकते हैं ये मॉडर्न अलजेब्रा है AR Vashishtha का। इसमें आपको मैं बताने जा रहा हूं SET THEORY का कुछ इम्पोर्टेंट थ्योरम या फिर फार्मूला कह लें, जो कि अभावी जो STET examination होने वाला है उसके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो कृपया आप इसको ध्यान से देखें और डायरेक्ट ये फार्मूला आपको पूछा जा सकता है इस एग्जामिनेशन में। तो अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं पूरा तो जुड़े रहिएगा हमारे इस चैनल पे और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे इस चैनल को इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए। फिलहाल मैं ये फार्मूला आप लोगों को बता रहा हूँ और आने वाले समय में मैं 2-3 दिन में आपके लिए एक नोट तैयार किया हूँ, आपको मैं दिखा दूँ तो थोड़ा सा ये देख सकते हैं, ये नोट मैं तैयार किया हूँ जो कि बेहद ही महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए। देख सकते हैं ये पूरा नोट है, फार्मूला बेस्ड नोट है। तो ये नोट का वीडियोस मैं आपको देने की कोशिश करूँगा और आपको मैं ये PDF भी दे दूँगा अपने टेलीग्राम चैनल जो आपने सब्सक्राइब किया हुआ है सेम नाम से, Everythingabhishek नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल भी है। तो आप वहाँ पर जो सब्सक्राइब किए हुए हैं उसी चैनल पे आपको इसका PDF मिल जाएगा। फिलहाल मैं इस फार्मूला को देखता हूँ तो इस फार्मूला में कहता है SET THEORY का सबसे पहला फार्मूला है, आप देख सकते होंगे। पहला फार्मूला कहता है A union B equal to B union C, दोनों आपस में बराबर होते हैं। ये कम्यूटेटिव लॉ के अनुसार है, देख सकते हैं आप स्क्रीन पे। उसके बाद ये आपका है A intersection B equal to B intersection C होता है। ये भी कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करते हुए ये कंडीशन सेटिस्फाइड करता है। SET THEORY का जो रूल है आप देख सकते हैं, SET THEORY का लॉ जो है वो आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है। फिलहाल मैं इसको पहले जान लेते हैं कि if A B and C are any set है, यानी कि ए और बी, ए बी और सी जो एक सेट है उसी पे आधारित ये सारे फार्मूले हैं और डायरेक्ट ये फार्मूला आपसे पूछा जा सकता है। सेकेंड नंबर में देखेंगे तो सेकेंड नंबर में निकल के आता है आपका ए UNIOUN कोष्ठ चालू, यहाँ पर देख सकते हैं बी UNIOUN सी, यानी A union into B union C equal to A union B into union C. ये दोनों कंडीशन आपस में सेटिस्फाइड होते हैं। आगे देखेंगे A intersection into B intersection C equal to A intersection B into intersection C, यानी कि ये कह रहा है एसोसिएटिव लॉ से। इसमें जब इस तरीके के कंडीशन होते हैं तो दोनों कंडीशन आपस में सेटिस्फाइड होते हैं, बराबर होते हैं। तीसरा नंबर फार्मूला कह रहा है आपके स्क्रीन पे A union B equal to A, देख सकते हैं A union A equal to A, यानी कि ए का जो समुच्चय होगा, सेट होगा, UNIOUN होगा ए के साथ, तो उसका वैल्यू ए के बराबर ही होगा। ये आइडेम्पोटेंट लॉ के अनुसार कहा जा रहा है। उसके बाद देखेंगे ए इंटरसेक्शन ए, यानी सेम सेट का जब इंटरसेक्शन निकालेंगे तो ज़रूर सी बात है, मामूली सी बात है कि वो जो सारे एलिमेंट होंगे वो दोनों एक दूसरे में एग्जिस्ट करेंगे, इसीलिए इसका वैल्यू से जो सेट से इंटरसेक्शन निकाल रहे होंगे वही सेट होगा। उसके बाद देखेंगे चौथा नंबर में आपके स्क्रीन पे A intersection into B union C equal to A intersection B union A intersection C। तो ये देखेंगे इस तरीके के डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के अनुसार आपका ये आपका सेटिस्फाइड करता है ये फॉर्मूला। उसके बाद है आपका A union into B intersection C equal to A union B intersection A union C। तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ के अनुसार ये भी सेटिस्फाइड करता है। चौथा ये देखेंगे अगला पांचवा फॉर्मूला। पांचवा फॉर्मूला कहता है A minus into B union C equal to A minus B intersection A minus C। ये सेटिस्फाइड करता है डी मॉर्गन्स लॉ के अनुसार, ये भी आपका सेटिस्फाइड करता है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे A in minus B intersection C equal to A minus B union A minus C, ये भी डी मॉर्गन्स लॉ के अनुसार सेटिस्फाइड करता है। आगे देखेंगे छठा लॉ के अनुसार देखेंगे if A and B are subset of universal set U then, जब यहाँ पर यूनिवर्सल सेट की बात कही जा रही है तो इस कंडीशन में हम देखेंगे तो ए UNIOUN बी का जो डैश है यानी कि एडजॉइंट है, देख सकते हैं। उसके बाद ए डैश UNIOUN डैश का मतलब होता है ये सबसेट है, देख सकते हैं। जब हम ए UNIOUN बी का जब सबसेट निकालेंगे उसके बाद जो बराबर होगा हमारा ए का सबसेट और बी का सबसेट, दोनों का जब इंटरसेक्शन निकालेंगे तो ये बराबर होगा आपका another form De Morgan's law के अनुसार ही ये भी सेटिस्फाइड करता है। उसके बाद देखेंगे ए इंटरसेक्शन बी का जब हम सबसेट निकालेंगे तो वो बराबर होगा ए का सबसेट UNIOUN बी का सबसेट, देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे। We shall prove, इस सारे फार्मूला का जब प्रूव हम देखेंगे तो थोड़ा लंबा हो जाएगा वीडियो, फिलहाल मैं अगले वीडियो में इसका प्रूफ भी दिखाऊंगा आपको किस तरीके से प्रूव होता है। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम। जुड़े रहिए हमारे साथ इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए। Thank you.